इनका इंकाउंटर करना चाहिए, वो यह रहे, कुलदीप सिंग सेंगर, 28 मुकदमे, सुनते जाना आप, प्रिजेश सिंग, 106 मुकदमे, अपने पाटी पाटी को जोड़ दिया, आपने वो घरी नहीं देखा, जिस घर में अब तक आसू नहीं सुखे, आपने वो मा नहीं द जबूती से लड़ूँगा कि 27 में सरकार हिरा देंगे, घर का आंगन सुना हुआ है, अगर वो निर्दोष पाया गया पूरी जाच होने के बाद, तो क्या योगी सरकार, क्या योगी जी, दूसरा मंगे श्यादव इस मा को दे पाएंगे, इस बहन को दे पाएंगे, इस ब जिनका एंकाउंटर कर रहे हैं, वो तो बिचारे मासूम लोग हैं और जिनका एंकाउंटर करना चाहिए, वो ये रहे, कुलदीप सिंग सेंगर, 28 मुकदमे, सुनते जाना आब, प्रिजेश सिंग, 106 मुकदमे, पननजय सिंग, धननजय सिंग, सौरी, 46 मुकदमे, राजा पहिया, 31 मुकदमे, डॉक्टर उदैभान सिंग, 83 मुकदमे, अशोक चंदेल, 37 मुकदमे, विनीच सिंग, 34 मुकदमे, ब्रजभूशन सिंग, 84 मुकदमे, चुलबुल सिंग, 53 मुकदमे, मोनू सिंग, 57 मुकदमे, सोनू सिंग, 48 मुकदमे, अजय सिंग, सिपाई, 81 मुकद रानी सिंग 48 मुकद में संग्राम सिंग 58 मुकद में चुन्नु सिंग 42 मुकद में याश्या सिंग 88 मुकद में और ये तो बात छोड़ो आप हम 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 एक बात कहाना चाहेंगे एक बार मानिनी यह मुख्यमंत्री जी के उपर भी कितने मुकदमे हैं इसकी भी जाचो उसे भी आप लोग उठाने का काम करें देखे साब एनकाउंटर सल्यूशन नहीं है और पीड़ा हमें तब हुई है जब हमारा व्यक्ति दोशी नहीं था और अगर ऐसे आप हत्याय करेंगे जान लेंगे किसी की तो एक चीज़ का ध्यान रखना भगवान के घर देर है अंधेर नहीं है जितने नाम आपने गिनवाया सब नाम के बाद में संग लगे हुए थे क्या बताना आप चार है कि यादू को टार्गेट किया रहा है किसी विद्शेवित कारवाह नहीं है आप एक बात बताईए यह वो बिपेंच सिंग उसके उपर 38 मुकदमे है उसे सरफ प्रेंदर किया गया दिया गया था दो बार जो है पेस होने के लिए और इनका सीधा इन कांटर कर दिया जाता है इस पिया कहना चाहिए आप कहना कि दिग्या आपको तो जातिवाद का कितना भयानक रूप इस प्रदेश में हमें देखने के लिए मिल रहा है और आपको आज ऐसी घटना सुनने के लिए देखने के लिए मीडिया के माध्यम से प्रदेश में देश में फैल गई है ऐसी घटना है रोज हो रही है हम प्रदेश में कैसी हालात, कैसी स्थिती बन चुकी है, वो बच्चा जो अपने घर का इकलौता चिराग है, उसके मा का आचल, वो लोग इस दर्द को नहीं समझ पाएंगे, जिन्नोंने कभी परिवार नहीं देखा, इस दर्द को वही बेटी समझ सकती है, वही बहन समझ सकती है, वही बाप समझ सकता है, जो परिवार के बीच रहा हो, और अपने बच्चों से उसकी कुछ जुडाव रहा हो, बड़े दुर्भाग की बात है, कि प्रदेश में ऐसी स्थिती बनती जा रही है, कि जाती को देखकर गटनाएं हो रही है, पीडित परिवार से हमने कह दि लगाएंगे, हम उनकी लडाई में, उनके साथ ऐसे ही खड़े मिलेंगे, ऐसे सर तमाम लोग आ रहे हैं, आके चले जा रहे हैं, तो आप भी आ रहे हैं, आप से क्या लोग उमीद रखें, हम से ये उमीद रखो, जी, हमें बठा लो यहां पर फिर उमीद देखना हो, नेता की तरह है, मैं देना उचित नहीं समस्ता कि मैं इनके लिए जान दे दूँगा, मैं रोटी नी खाऊंगा, मैं पानी नी पीऊंगा, मैं रोटी भी खाऊंगा, मैं पानी भी पीऊंगा, और इस बार ऐसी मजबूती से लड़ूँगा, कि 27 में सरकार हिरा देंगे, क् कि ऐसे इस थिती और तब दिखाएंगे हम आपको कि प्रडेश चलता कैसे है। राजा किसे बनाया जाता है। allaha कि यह कि ऐसे अगर आज हो रही है। तो आप विचार करके देखेगा कल को सरकार अगर बदलतीों ऐसे घटनाएं होती हैं तो क्या इस प्रदेश के आप भेतर भविश्य की कल्पना कर सकते हैं बिल्कुल नहीं कर सकते हैं देश का युवा कभी भी कुछ करने से पहले चार बार सोचेगा और सोचने के बाद कुछ कर ही नहीं पाएगा उसके अंदर एक डर होगा आप लोगों ने डर बठा रखा है सरकार ने डर बठा रखा है कोई अगर आवाज उठाए सही मुद्दों पर भी आवाज उठाए तो आप उसे मरवा देते हैं यह ठोकों नहीं थी कब तक चलेगी कब तक चलेगी गगंजी जब लूट कांड किया जाता वहाँ पर पिस्टल लेकर अंदर लोग गए थे डकैत लोग योगी जी कह रहे है कि अगर उस पिस्टल से किसी निर्दोस की जान मार दी जाती तो क्या समाज वाज आप हमें आप समाजवादी पार्टी के सुप्रिमों उस जान के बदले जान दे पाते तो ये सवाल तो हम भी कर सकते हैं सरकार से मंगे शियादव आज इस घर का आंगन सुना हुआ है अगर वो निर्दोस पाया गया पूरी जाच होने के बाद तो क्या योगी सरकार क्या योगी जी दू आपने पॉलिटिकल लडाई बना दी आपने पार्टी पार्टी को जोड़ दिया आपने वो घरी नहीं देखा जिस घर में अब तक आसूं नहीं सुखे आपने वो मा नहीं देखी जो ब्योस पड़ी है आपने वो बहनी देखी जो हमसे बात करते हुए गिर गई बेहुश में भाजपा सपा पर उंगली उठाएगी पत्रकार मसाला ढूंडेंगे उन्हें कंटेंट चाहिए कि कैसे हमारे व्यूज कैसे हमारे लाइक्स बढ़िया आएं अरे आप एक बार घर की तरफ कैमरा गुमाओ आप दिखाओ आप 24 घंटे कैमरा वहीं पर रखो देखो कितनी बार उनकी माँ 24 घंटे में बेहोश हो रही है दिन भर भी होश रहती है बताओ न फिर दिखाओ लोगों को ये दिखाओ योगी जी को ये कि माँ तो आपकी भी होगी ऐसे नहीं चलेगा प्रदेश ऐसे नहीं चलेगा प्रदेश कि आप यादव नाम देखके गुंडा साबित कर दो किसी को गैंग्स्टर लगा दो हमारे पास सैकड़ों ऐसे मामले हैं जो इतने मासूम लोग हैं जो एक चीटी नहीं मार सकते होंगे वो गैंग्स्टर के शिकार हैं गैंग्स्टर जैसे मुकदमे उनके ओपर लगे हुए हैं बताइए आपके पास युवाओ की संध्यार काफी जादा है तो क्या आप प्र प्रोटेस्ट अगर होगा तो निसंदे देश में ना सिर्फ प्रदेश में एक देश में बहुत बड़ा प्रोटेस्ट होगा कि ये सरकार विफल है प्रदेश चलाने में देश चलाने में और अगर ऐसे लोग गद्दी पर बैठे रहे तो ना जाने कितनी माओ की कोख उज वहारा देगा ऐसी कई भेहने परबाद हो जाएंगी बेकार हो जाएंगे जहां तक हमें यह परिवार आदेश देगा वहां तक जाएंगे मैं इससे बड़ी बात नहीं बोल सकता कि इस बार सरकार भी बदल के दिखाएंगे गजा इसके पहले पुस्पेंद रियादो को मारा मैं सरकार बदल ले वाली अगर बात कह रहा हूं तो मैं दिल से कह रहा हूं क्योंकि इस टाइम ना सिर्फ मंघेष की मा holds है हम सब की मारोज हो गी हम सब की मा की आत्मा तरपरी होगी तो सरकार उन मा की बददॉघांगे देखना अगर देश के किसी प्रदेश में है तो वो उत्तर प्रदेश में है और ये बड़े दुर्भाग के साथ हमें बताना पड़ रहा है लेकिन वो चीजे आपको दिखाई नहीं जाती है जिससे की हल चल ना मचे बाहर सारे क्राइम रेट्स कम करके आपको दिखाया जाते हैं कब तक चलेगा ऐसे सवाल उनसे कीजिए आप लोग हम तो यहां पर सहनुबूती देने आया है परिवार को और उनोंने बताने आया है कि आगे भी भविष्व में आप लोगों के साथ इस बहен को भी कभी अखेलानी चोड़ेंगे इसके साथ हमेशा हम लोग खड़े रहेंगे, इस परिवार के साथ खड़े रहेंगे, बाकी काम आप लोगों का भी है, हम तो रोज लड़ रहे हैं, रोज लड़ रहे हैं, परिवार सी वियाई की मांग कर रहे हैं, किसी वियाई जाच होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए, हम तो कह रहे हैं, कि कॉल डीटेल्स रेकॉर्ड उन एंकाउंटर स्पेशलिस्ट की भी निकाली जाए जिन लोगों ने मंगे श्यादफ का एंकाउंटर किया है उन लोगों को भी डीटेल्स निकलनी चाहिए इसे तो आप रातो रात आपके ओपर भी लग जाएगा मुकदमा कल को आप बन के दिखाई देखा वो हमने जाच होगी और आज नहीं तो कल यह हमारी जुबान है स्पीडित परिवार को आज नहीं तो गल जाच भी होगी और असली दोशी भी आप लोगों के सामने खड़ा होगा